हेलो गाइस, वन्स अगेंड वेलकम बैक टू माई चैनल, आज का जो वीडियो रहने वाला है, उसमें मैं BCP सब्जेक्ट है, बेजिक कम्प्यूटर प्रोग्रामिंग, उसमें जितने भी इंपोर्टन कम्पेरिजन के आंसर देना बाकी था, तो उसके रिलेटर ये पार्ट वीडियो है, और जिसने भी पार्ट वन जो इंपोर्टन कम्पेरिजन थे, वो नहीं देखा हो, एंड इसका आंसर का पार्ट वन नहीं देखा हो, तो उन दोनों का जो वीडियो है, उनकी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो आप वहाँ पे जाके पार पार्ट वन पार्ट टू देख लेना, और ये बेसिक कम्प्योटर प्रोग्रामिंग का लास्ट वीडियो रहने वाला है, तो ये एंड तक कम्प्लेटली वाच करना, जो भी मेरी चैनल पर नया हो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे, तो यहाँ पर जो 8 से लेकर 15 तक के ज याद रखा रहा हूँ, क्या करना है, जितने भी मैंने पॉइंट्स लिखे, उन सभी में आपको कीवर्स देखना है, जो मैंने रेड एंड बोल्ड करके जितने भी कीवर्स लिए उन सभी को, for example, local का जो पॉइंट है, उसमें declared है, वहाँ पे वो positive sentence होगा, तो global में negative point होगा और global में positive होगा, तो यहाँ पे local में negative होगा, बस इसी वे में आपको जाना है, positive point, negative point, negative point, positive point करके, और आपको क्या करना है, कि जितने भी red and bold करके keywords लिखे, उन सभी का जो आगे का later है, वो यहाँ पे मैंने नीचे ले लिया है, student remembered it as a song है, ठीक है, यह जो आगे का later है, उन song बना लिया है, तो easily आपका यह theory में भी आ सकता है, comparison में भी चलेगा, और कोई 3-4 marks में definition, short not I, उसमें भी चलेगा, तो यह trick आपको बहुत marks gain करने में helpful हो सकती है, और short time में आप काफी ज्यादातर point complete कर सकते हो, फिर यह भी important है, formatted, unformatted function, यह आपका second chapter है, BCP subject में, operators के बात तो यह भी देख लेना, और यह भी important है, आपको मैं one by one सभी explain करने नहीं रहूंगा, आपको कैसे याद रखना है, वो आपको पता है, फिर compiler and interpreter भी एक important topic है, वो भी gtu comparison में निकलती है, definitions भी हो सकती है, तो वो भी देख लेना, फिर runtime error, syntax error, वो भी important topic है, तो वो भी देख लेन कोई query हो, तो comment छोड़ देना, तो मैं आपको answer देदूंगा, जो होगा वो, फिर if else, what is a switch के statement के related है, तो देखो, इसमें ये question है, theory है, लेकिन मैंने comparison ले लिया है, तो ये theory कैसी निकलेगी, explain if else, या फिर what is if else, explain with it example, तो आपको only, इसमें example ही add करना, बाकी है, फिर यहाँ पे जो switch case है, उसमें भी आपको what is switch case statement, या फिर explain switch case with suitable example, इस तरीके से question निकल कर आ सकता है, या फिर आपको comparison में भी निकल कर आ सकता है, तो ये twist करके GTO exam में पूछती रहती है, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है, सभी easy point ही है, फिर बिल्गुल बैसे while do while के related ह तो वो भी देख लेना, question same, तरीके से tricky करके वो लोग निकाल सकते है, तो वो ध्यान से देखना, फिर pointer versus array, उसमें भी वो twist करके question निकाल सकते है, तो देख लेना वो, आखिर का जो actual versus formal parameter है, वो इतना important नहीं है, लेकिन आपको देख लेना है, ठीक है, और ये जो point है, उसमें थोड़ी बहती change है, बाकी सबी point आपके यहाँ पे, जो first है, सब program के related, keyword के related, उसमें सीफ तीनी letters का यहाँ पे change है, बाकी सब कूछ same रहेगा, ठीक है, तो ये वीडियो आप आपके friends को share करना, तो वो भी easily इस subject में pass हो सके हो, और उसको भी एक नई trick पता चले, So I hope guys, आपने मेरी channel को subscribe कर दिया होगा, and मैंने आपको इस video में जो भी trick दी, जो भी आपको समझाया, वो आपको अच्छा लगा होगा, सब कुछ पता चला होगा, वीडियो को like, share and channel को subscribe कर देना, thank you for watching this video.